If sine A equals to two upon में three then the value of seven minus का tan A into three plus का cos A. तो अगर मैं यहाँ से एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाता हूँ ये आपके सामने, तो साइन ए इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, sine A sine theta equals to क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनस। तो यहाँ से आप देखिए परपेंडिकुलर कितना हो जाएगा दो और हाइपोटेनस हो जाएगा तीन, तो हो गया दो और ये हो गया तीन। पाइथागोरस थ्योरम यहाँ से अप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा बेस आपका तीन के स्क्वायर नौ माइनस चार करेंगे पाँच, ये हो जाएगा भाई तीन का स्क्वायर नौ माइनस चार करेंगे कितना हो जाएगा आपका पाँच। अब यहाँ से देखिए बोला गया है क्या कि सेवन माइनस का टेन है, सेवन माइनस का टेन है, टेन थीटा क्या होता है, टेन ए क्या होता है आपका परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, परपेंडिकुलर दो है, बेस आपका रूट पाँच है, तो इस हो जाएगा टू अपॉन में रूट फाइव, सेवन माइनस टू अपॉन में रूट फाइव हो जाएगा ये, ठीक है भाई। सेवन माइनस टू अपॉन में क्या हो जाएगा आपका रूट फाइव, ये हो गया आपका। यहाँ पर क्या हो जाएगा थ्री प्लस में कोस ए क्या हो जाएगा, कोस होता है बेस अपॉन में हाइपोटेनस, तो बेस कितना आपका रूट फाइव है और हाइपोटेनस तीन है, तो रूट फाइव अपॉन में थ्री। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, सेवन रूट फाइव माइनस का टू अपॉन में रूट पाँच मल्टीप्लाई तीन तरीका, ठीक है, या फिर इसको ऐसे कर लेते हैं तीन तरीके नौ प्लस में रूट पाँच अपॉन में थ्री, यही है भाई। अब अगर मैं इसको और इससे मल्टीप्लाई करता हूँ तो कितना हो जाएगा आपका, अगर मैं सेवन रूट फाइव को नाइन से मैं मल्टीप्लाई करूँगा यहाँ से तो ये हो जाएगा आपका नौ सते तिरसठ रूट पाँच, और एक बार इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे प्लस कितना हो जाएगा आपका पंचा पच्चीस, यानी कि सात गुना पाँच करेंगे पैंतीस, फिर माइनस है ये हो जाएगा नौ रूट नौ दूनी का अठारह, और फिर माइनस करेंगे टू रूट फाइव, और ये हो जाएगा बटे में कितना हो जाएगा आपका, हम्म, बटे में हो जाएगा थ्री रूट फाइव, ठीक है, थ्री रूट फाइव हो जाएगा, ठीक है भाई। अब यहाँ से देखिए पंद्रह में से अठारह को माइनस करें कितना हो जाएगा आपका सत्रह, और ये और ये तिरसठ में से दो माइनस करें कितना हो जाएगा इकसठ, यानी कि इकसठ रूट पाँच प्लस सत्रह बटे में कितना हो जाएगा थ्री रूट फाइव। ऐसा ऑप्शन ऑप्शन ऐसा कुछ ऑप्शन में दिख रहा है, देखो ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, ठीक है।
क्योंकि यही एक ऑप्शन है इकसठ रूट फाइव। अगर आप इसका अगेन रेशनलाइजेशन करोगे तो जो चीज़ें हैं ना, सॉरी सॉरी ये नहीं होगा, माफ़ कीजिएगा, प्लस में है ना, देखो प्लस में तो या प्लस वाला चीज़ें होगी, इकसठ अपन में थ्री प्लस सेवनटीन अपन में थ्री रूट फाइव, ठीक है, इकसठ अपन में थ्री प्लस सेवनटीन अपन में थ्री रूट फाइव आ जाएगा। तो आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा।